दक्षिण भारतीय राज्य तेलंगाना में लाल मिर्च उत्पादकों को प्रचलित बाजार भाव से बहुत कम दाम मिल रहा है, जिससे उसका आक्रोश बढ़ता जा रहा है। पिछले दिन वारंगल के एनुमामूला कृषि उत्पाद विपणन समिति एपीएमसी के परिसर में असंख्य किसानों ने धरना प्रदर्शन का आयोजन किया। मालूम हो कि यह मंडी एशिया में लाल मिर्च की सबसे बड़ी मंडियों में से एक है। उत्पादकों की शिकायत है कि तेजा वैरायटी का बाजार भाव इक्कीस हजार बटा इक्कीस हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल चल रहा है, मगर उसे केवल ग्यारह हजार से सत्रह हजार रुपये प्रति क्विंटल के मूल्य का ही भुगतान हो रहा है। इस तरह लाल मिर्च के मंडी मूल्य एवं किसानों को मिलने वाले दाम में चार हजार से दस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक का अंतर बना हुआ है। मंडी समिति के अधिकारी लाल मिर्च उत्पादकों से न तो अच्छा व्यवहार करते हैं और न ही इस भारी मूल्यांतर का कोई ठोस कारण बताते हैं। किसानों के उग्र होते विरोध प्रदर्शन को देखते हुए मंडी परिसर में पुलिस बुलाई गई, जिससे उत्पादकों को शांत किया। वारंगल एवं खम्मम जिले के विभिन्न भागों से लाल मिर्च उत्पादक एनुमामूला मंडी में विरोध के लिए एकत्रित हुए थे। इस मंडी में लाल मिर्च बेचने आए किसानों ने कहा कि व्यापारी तेजा वैरायटी के लिए बहुत नीचे दाम का ऑफर दे रहे हैं। महबूबाबाद जिले के उत्पादकों ने आरोप लगाया कि मार्केट यार्ड के एजेंटों एवं व्यापारियों ने सिंडिकेट बना लिया है और वे मनमाने ढंग से लाल मिर्च की कीमत तय कर रहे हैं। विपणन समिति के अधिकारियों का भी उन्हें सहयोग, समर्थन मिल रहा है। दिलचस्प तथ्य यह है कि मंडी समिति के नोटिस बोर्ड पर तेजा वैरायटी का भाव इक्कीस हजार रुपये प्रति क्विंटल लिखा जाता है, मगर किसानों से महज ग्यारह हजार से सत्रह हजार रुपये प्रति क्विंटल की दर से इसकी खरीद का प्रयास किया जाता है। उत्पादकों ने राज्य सरकार एवं जिला प्रशासन से इस मामले में हस्तक्षेप करने और किसानों को उचित मूल्य दिलाने का आग्रह किया है। विपणन समिति के सचिव ने कहा है कि कमीशन एजेंटों, मार्केट स्टॉक एवं व्यापारियों को खरीदी जाने वाली लाल मिर्च की क्वालिटी की समीक्षा करने का निर्देश देते हुए कहा गया है कि यदि उत्पाद की क्वालिटी अच्छी है तो किसानों को ऊंचे मूल्य का भुगतान किया जाना चाहिए। Bureau report, Market Times TV.